ओके जी, हमारी स्क्रीन स्टक हो गई थी, तो मैं आपको जो मैंने पिछले स्टेप्स बोले हैं उसको मैं दोबारा से रिपीट करता हूं ताकि आपको समझ आ जाए कि मैंने क्या क्या किया है। यहाँ पे मैं अपनी स्क्रीन आपके सामने लेके आता हूँ और मैं स्क्रीन को व्यू भी करूँगा ताकि वो स्टक ना हो। I am hopeful कि वो स्टक नहीं होगी। अब हमने मेटा डेटा देखा और मेटा डेटा देखने के बाद हमने फिर अपना जो है वो काम स्टार्ट किया और मैं यहाँ पे लाइब्रेरीज़ को इंपोर्ट किया और आपने भी लाइब्रेरीज़ को जो है वो इंपोर्ट किया था, ठीक है। और लाइब्रेरीज़ को इंपोर्ट करने के बाद आप यहाँ पे अगर गौर करें तो यहाँ पे मैंने डेटा को लोड किया। लोड करने के बाद मैंने आईडी के कॉलम को पहले देखा और आईडी के कॉलम के बारे में हमने इन्फॉर्मेशन ली, बल्कि पूरे डेटा सेट की इन्फॉर्मेशन ली डीएफ इन्फो करके। फिर हमने क्या किया, डीएफ शेप करके यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन ली, यानी कि शेप कैसी है 920 बाई 16। फिर मैंने आईडी कॉलम का मिनिमम एंड मैक्सिमम देखा कि मुझे पता चले कि आईडी जो है वो कहाँ से स्टार्ट होती है और कहाँ पे जाती है, ठीक है। फिर मैंने यहाँ पे एज के कॉलम का मिनिमम एंड मैक्सिमम देखा तो मैंने यहाँ पे आउटपुट ली कि मेरे पास 28 इयर्स ओल्ड से स्टार्ट होकर 77 इयर्स ओल्ड तक हार्ट डिजीज़ के केसेस जो हैं वो आते हैं। डेटा ये बोल रहा है। तो 28 से 77 तक का मतलब यह है कि 28 साल की उम्र में हार्ट डिजीज़ स्टार्ट होती है, 77 की साल की उम्र तक heart disease most of the people जो है उनको रहती है। तो पहला हमारे पास आउटपुट जो आई वो हमने यहाँ पे लिख ली, ठीक है। The minimum age to have a heart disease starts from 28 years old. अब आगे चलते हैं। इसके बाद हमारे पास जो अगली इंफॉर्मेशन है वो ये है कि जनाब हमने यहाँ पे डेटा को देखा कि कैसे ये डेटा डिस्ट्रीब्यूटेड है। मैंने हिस्टोप्लॉट बनाया, सिंपल हिस्ट प्लॉट, और हिस्टोग्राम को जब देखें यहाँ पे गौर से तो आपको पता चलेगा कि आपका डेटा सेट कुछ इस तरीके से नज़र आता है और आपको ये डेटा क्लियरली बता रहा है कि इसका मीन मीडियन मॉड सेंटर में है, क्योंकि it seems like a normal distribution because of the bell curve. और मैंने क्या किया, मैंने इसका मीन मीडियन मॉड जो है वो प्लॉट किया, प्लॉट करके साथ ही मैंने यहाँ पे प्रिंट भी कर दिया। प्रिंट और प्लॉट जब मैंने किया मीन मीडियन मॉड को, तो उस वक्त you can see कि blue line, green line and red line जो एक दूसरे के ऊपर ही आ रही हैं, 53, 54 एंड 54, ये तीन वैल्यूज हमारे पास तकरीबन सेम सेम ही हैं। सो we can say कि most of the people get heart disease at the age of 53 to 54 years, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पे आउटपुट लिख दी। अब हमने एज के कॉलम को देख लिया, लेकिन एज के कॉलम में हमें जो चीज़ एक्सप्लोर करनी है, मैं वो लिखता हूँ यहाँ पे, let's explore the gender based gender based distribution of the data set for age column. तो हम वन बाय वन कॉलम को देखते जा रहे हैं और हम यहाँ पे उसको कोड करते जा रहे हैं। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, plot the histogram of age columns using Plotly and colouring this by कौन सा कॉलम है जी हमारे पास, उस कॉलम का नाम है जेंडर, सेक्स, ठीक है, बाय जेंडर नहीं सेक्स। अब इसके लिए प्लॉटली को मैं क्यों यूज़ कर रहा हूँ, उसकी रीज़न ये है कि आप पी एक्स लगा के प्लॉटली को अच्छे तरीके से जो है वो यूज़ कर सकते हैं, and then Plotly will give you nice results, ठीक है। अब लेट्स सी, हम यहाँ पे फिग इज इक्वल टू यहाँ पे लिखते हैं जनाब पी एक्स डॉट हिस्टोग्राम और इसके अंदर हम लिखते हैं जनाब यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा data, data frame is equal to D F comma histogram हमने बनाना है एक्स इज इक्वल टू, यहाँ पे हम एज को ड्रॉ करते हैं और फिग डॉट शो करते हैं। लेट्स सी हमारे पास क्या बनता है। ये हमारे पास इस तरीके से प्लॉट बन गया, ठीक है, और ये प्लॉट हमारे पास सिर्फ एज के कॉलम का बना है। अब इसके ऊपर हमने क्या करना है, हमने यहाँ पे सी ओ एल करना है, कलर इज इक्वल टू, और यहाँ पे सेक्स लिख देना है ताकि हमारे पास सेक्स की बेस पे कलर्स आ जाए। ये मेल और फीमेल का डेटा हमारे पास आ गया, ठीक है। हम एक काम ये कर सकते हैं कि यहाँ से मेल के डेटा को देखें और फीमेल के डेटा को देखें और हम बारी-बारी उनको काउंट कर लें। अगर आप गौर करें तो यहाँ पे जो सबसे ऊंची कर्व है वो फोर-, 54 से 55 की बिन है, ठीक है। 54 से 55 ईयर्स ओल्ड मेल जो हैं उनके 70 काउंट है और सबसे ज़्यादा उनको Heart Disease का प्रॉब्लम है 54 से 55। अगर फीमेल को देखें तो फीमेल को हमारे पास 54 से 55 जो है वो Heart Disease की प्रॉब्लम है और उनका काउंट है 22, यानी कि मेल के अंदर भी 54 से 55 है, फीमेल के अंदर भी 54 से 55 जो है वो फर्स्ट हाईएस्ट एज का कॉलम है। सो अगर मैं यहाँ पे एक आउटपुट लिखूं तो ये गलत नहीं होगा, most of the males and females get heart या are with heart disease at the age of 54 to 55 years, ठीक है, यहाँ पे मैंने लिख दिया। अब ये आउटपुट मैंने, मैंने कहाँ से लिया, यहाँ पे प्लॉटली के प्लॉट के थ्रू। अगर आप गौर करें काउंट मद्देनजर रखना है, अगर आप इस पे गौर करेंगे ना आपको लगेगा शायद जी हमारे पास जो फीमेल हैं वो ज़्यादा हैं, लेकिन अगर आप गौर करें तो फीमेल की जो काउंट है ना वो 22 है, ठीक है। यहाँ पे जो मेल है दोनों को इकट्ठे बनाएं तो मेल का काउंट जो है वो 70 है, ठीक है। इसका मतलब है कि फीमेल का प्रोपोर्शन मेल के प्रोपोर्शन से हमारे पास कम है। Now we have to find out value count, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, find the value count, value count of age column by grouping, grouping grouping by sex column, ठीक है। अब हमने क्या करना है, वैल्यू काउंट फाइंड आउट करना है एज कॉलम का, जब हम ग्रुपिंग बाय उसको सेक्स के कॉलम से हम देखेंगे। सो अगर मैं डी एफ डॉट यहाँ पे, अ, डी एफ के अंदर एज को वैल्यू काउंट दूं और अगर मैं चेक करूं इसको कुछ इस तरीके से, तो आपको पता है कि आपके पास साइड पे वैल्यू काउंट है, ये एज है। तो 54 ईयर्स के 51 लोग हैं, 58 के इतने हैं, फिर ये सारे के सारे आपके पास इस तरीके से आ जाएगा। अब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे इसको ग्रुप बाय का फंक्शन भी यूज़ कर सकते हैं। सो सिंपली आप क्या करेंगे, डी एफ डॉट एज, और अगर हम डी एफ को ग्रुप बाय कर लें, D F dot group by, group by करने के बाद अगर हम एज का कॉलम यहाँ पे लिखेंगे then we can also do this group by function, और अगर एज का कॉलम नहीं लिखते तो फिर भी इसको कर सकते हैं। अब आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, आप मुझे बताएं कि ग्रुप बाय का कॉलम हम किस तरीके से यहाँ पे यूज़ करेंगे, ठीक है। मैं तो यहाँ पे लिख देता हूँ कुछ ना कुछ, लेट्स सी कि ग्रुप बाय का जो फंक्शन है हम कैसे यूज़ करेंगे। अगर आप गौर करें तो ग्रुप बाय जब हम लिखते ही हैं तो यहाँ पे चीज़ आ जाती है by scalar, axis, level, as index, sort, group keys, squeeze, observe, drop N A, ये सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे मौजूद हैं ग्रुप बाय के, अ, जो हमारे पास मेथड है। तो हम यहाँ पे इनको एक्सिस, लेवल्स और सारी की सारी चीज़ें जो हम प्रोवाइड कर सकते हैं। But the other way around is, if I am not wrong, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ सेक्स, ठीक है, इसके अंदर एज डॉट वैल्यू काउंट्स, हो सकता है ये गलत हो लेकिन होपफुली ये गलत नहीं भी है। तो यहाँ पे अगर आप गौर करें तो हमारे पास ये इस तरीके से आ गया है। अब आपके पास वैल्यू काउंट आई है, लेकिन अगर आप गौर करें तो आपके पास काउंट की आउटपुट जो है वो बेसिकली यहाँ पे आ रही है जनाब। फीमेल का काउंट जो है 54, जो एज है वो 15 है, 51 जिसकी है वो 11 है, और 62 है तो आपके पास 10 है। एक तो ये चीज़ आपके पास आ गई अगर आप सेक्स की बेस पे वैल्यू काउंट्स के देखें, ठीक है। तो इससे हमें क्या पता चलता है, अगर मैं यहाँ पे डॉट सम लगा दूंगा तो मेरे पास टोटल आ गया 920, ठीक है, 920 मेरे पास टोटल आ गया। लेकिन अगर आप गौर करें डॉट सम का मतलब क्या है कि हमारे पास सारी की सारी वैल्यूज़ जो हैं वो इस तरीके से आ रही हैं कि सभी जमा हो रही हैं, और यहाँ पे फीमेल की अलहदा और मेल की अलहदा है। Now one question is how can we find the number of value counts in sex column. तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ये तो हमने वैल्यू काउंट कर ली है एज के हिसाब से ग्रुप बाय का। इससे भी पहले हम एक और वैल्यू काउंट करेंगे, वो क्या है, uh, find the values of sex columns, sex column, column. उसके लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे लिखूंगा डी एफ के अंदर सेक्स और डॉट वैल्यू काउंट्स, और यहाँ पे मैं इसको इस तरीके से लगा दूंगा। तो 726 मेल है, एक सौ चौरानवे फीमेल है। अब मुझे बताएं जी, एक क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि आपके पास जो हार्ट डिजीजेज हैं ज़्यादा मेल्स को होती हैं या फीमेल्स को होती हैं, बताएं।
यहीं पे यहीं पे अगर आप गौर करें तो आपके पास हार्ट डिजीज़ जो है वो ज़्यादा मेल को होंगी या फीमेल को होंगी। मेल का काउंट है 726, फीमेल का है एक सौ चौरानवे, ठीक है। अगर आप गौर करें मेल जो है वो फीमेल से कितने गुना ज़्यादा है, अगर आप ये गौर करें मेल और फीमेल का दोनों का काउंट कितना है। अगर मैं यहाँ पे लिखूँ एक सौ चौरानवे, ठीक है, और एक सौ चौरानवे डिवाइडेड बाय सात नहीं नौ सौ बीस, बल्कि सात सौ छब्बीस माइनस एक सौ चौरानवे डिवाइडेड बाय नौ सौ बीस, और इसको ब्रैकेट लगा देते हैं, लेट्स सी पॉइंट फाइव सेवन, एफ। हम यहाँ पे इनकी परसेंटेजेस काउंट करेंगे। तो let's see, just a minute, calculate the percentages of male and female value counts in the data, ठीक है। सो, उसके लिए हम क्या करेंगे, हमारे पास मेल का काउंट भी है। अगर हम यहाँ पे लिख रहे हैं male underscore count is equal to, ये हमारे पास है जनाब 726, या तो हम 726 लिख सकते हैं या मैं सिंपली यहीं से इसकी जो इंडेक्स वन है वो भी लेके आ सकता हूँ। तो मैं 726 लिख लेता हूँ ज़्यादा सिंपल रहने के लिए। हमारा फीमेल काउंट जो है वो है हमारे पास एक सौ चौरानवे, ठीक है। तो ये दोनों आ गया। टोटल काउंट हमारे पास यहीं से निकल आएगा। टोटल काउंट हमारे पास क्या है, टोटल काउंट हमारे पास है 920, ये हमें ऑलरेडी पता है। तो मैं यहाँ पे is equal to male underscore count plus female underscore count, ये टोटल काउंट आ गया। अब हम कैलकुलेट करेंगे परसेंटेजेस, कैलकुलेट परसेंटेजेस, और ये तरीकाकार क्या होता है, आप बेसिकली कैलकुलेट कर सकते हैं male percentage, percentage is equal to male percentage is equal to, आप करेंगे male underscore count divided by total count, total count multiplied by hundred, multiplied by hundred. इसी तरीके से आप फीमेल परसेंटेज काउंट करेंगे, female percentage, percentage, percentage is equal to female count divided by total count and multiplied by hundred, और यहाँ पे हम लगाएंगे एक ब्रैकेट, ठीक है। सो हमारे पास डिस्प्ले द रिजल्ट्स हम करेंगे जनाब प्रिंट, प्रिंट इसके अंदर लिखूंगा मैं एफ स्ट्रिंग के साथ मैं लिखता हूँ male percentage with heart disease, with heart disease, ठीक है, या male percentage in the data, क्योंकि अभी मैं कह नहीं सकता कि Heart Disease है। ऑब्वियसली मैंने जो ये आउटपुट लिखी है ये चेंज भी होंगे, तो ये ना समझिएगा जो मैंने यहाँ पे लिख दिया वो फाइनल है, इस वजह से मैं कह रहा हूँ कि ये रैंडम आउटपुट है। तो मैं यहाँ पे अगर लिख दूँ male percentage in the data, तो अगर मैं उसको लिखूंगा तो कुछ इस तरीके से लिखूंगा, और मैं यहाँ पे इसके लिए ब्रैकेट ऑन करता हूँ मेल परसेंटेज, और इसको टू राउंड ऑफ करके टू वैल्यूज़ तक ले जाता हूँ। फिर हम लेते हैं फीमेल परसेंटेज, सो प्रिंट, इसके अंदर हम लिखते हैं एफ स्ट्रिंग निकाल के, एफ स्ट्रिंग के साथ हम लिखते हैं जनाब female percentage in the data, in the data. ये मैं इस वजह से कर रहा हूँ क्योंकि हमने ये नोटबुक अपलोड करनी है at the end, so time तो लगेगा ना यार, ज़ाहिर बात है। और फीमेल परसेंटेज लिखना है, फीमेल परसेंटेज टू एफ कर दिया एंड हियर वी गो, ठीक है जी। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि डेटा के अंदर अठहत्तर परसेंट जो है आपके पास मेल्स हैं और इक्यासी परसेंट आपके पास फीमेल्स हैं। सो अगर मैं यहाँ पे काउंट करूँ कि आपके जो मेल्स हैं वो कितने गुना ज़्यादा हैं, how to check that male, that how much more are the males than females, आप इसको भी फाइंड आउट कर सकते हैं बेसिकली, ठीक है। इक-, इक्कीस है, इक्कीस दो बार बयालीस, इक्कीस तीन बार, उस तरीके से आप करके इसको फाइंड आउट कर सकते हैं कि सेवेंटी एट माइनस नाइन्टी वन आप करने के बाद उससे कैलकुलेट कर सकते हैं कि आपके पास टोटल जो है वो परसेंटेजेस कितनी किसकी है, ये डिफरेंस आप चेक कर सकते हैं। और आप ये भी फाइंड आउट कर सकते हैं कि मेल्स का जो डिफरेंस है वो फीमेल के डिफरेंस से कितना ज़्यादा है, ठीक है। So this is how you can actually have an idea. से फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे अगर लिखूँ तो मैं यहाँ पे ये भी लिख सकता हूँ something like this, difference, difference लिखने के लिए मैं यहाँ पे लिखूंगा जनाब difference underscore percentage, difference percentage is equal to male count minus female count minus female count, और ये हो गया हमारे पास डिफरेंस, अ, डिफरेंस इन काउंट। और हम क्या करेंगे, इसको उठा के डिवाइडेड बाय फीमेल काउंट के करेंगे। सॉरी, यहाँ पे करना था मैंने male count, female count divided by female count और मल्टीप्लाइड बाय इसको <clears throat> 100 करेंगे। सो, कुछ इस तरीके से इसका फॉर्मूला बनेगा and then we can actually print this thing. यहाँ पे मैं लिखता हूँ इसे कि print males are more than female in the data. Let's see कि ये हमारे पास क्या देता रिजल्ट। <clears throat> अच्छा, यहाँ पे हमारे पास 274% आया, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि अगर 100% हो तो उतना ही है डेटा, अगर 21% होता तो 100% था, 21 दो बार 42 है तो 200% हो गया, और फिर ऊपर 0.74 यानी कि 274% ज़्यादा है। आप इसको कह सकते हैं कि 1.74x या 2.74x ज़्यादा है। तो इतना हमारे पास मोर देन फीमेल्स हैं मेल्स, ठीक है। और इसको मैं कुछ इस तरीके से यहाँ पे लिख देता हूँ। ये सब कुछ लिखने का क्या है, हम इसी को कॉपी करते हैं, कॉपी करके अपनी आउटपुट में लिख सकते हैं यहाँ पे जो हमारे पास रिजल्ट्स आ रहे हैं, ठीक है। इससे फ़ायदा क्या होगा, आपको बेसिकली पता चल गया कि आपकी आउटपुट्स यहाँ पे साथ साथ बनती जा रही हैं जो आपने प्रेजेंट करनी है। ये गलत भी हो सकती हैं, ठीक भी हो सकती हैं। मैं सिर्फ वन बाय वन कॉलम्स को यहाँ पे प्रिंट कर रहा हूँ ताकि आपको समझ लगे। लें जनाब, हमें सेक्स और एज दोनों के कॉलम का पता चल गया। अब हम तीसरे कॉलम की तरफ जाते हैं which is called data set. मैं इस कॉलम को यहाँ पे कॉपी करता हूँ और बेस्ट वे ये होता है कि यहाँ पे लेट्स, यहाँ पे मैं कहता हूँ बल्कि इसको हम python के अंदर ही ले जाते हैं और चैट टैब वाई एंटर, यहाँ पे मैं लिखता हूँ लेट्स डील विद कॉलम, ठीक है। मैं सबसे पहले इसकी वैल्यू, यूनिक वैल्यूज देखता हूँ। यूनिक वैल्यूज को फाइंड आउट करने के लिए आप यूनिक लगा देते हैं और ये आपके पास यूनिक वैल्यूज आ गई। Cleveland, Hungary, Switzerland and VA Long Beach, ये चार जगहों का डेटा है, चार जगहों का डेटा है। और ये हमें मेटा डेटा भी बताता है कि डेटा सेट जो चार जगहों से लिया गया है और ये चार इंस्टीट्यूट्स हैं, ठीक है। तो इन सभी का डेटा यहाँ पे मौजूद है हमारे पास और ये सारे के सारे डेटा सेट हमें यहीं पे बता रहे हैं। अब कितना आया उसको हम देखते हैं। Find unique values count in the data set column, और डेटा सेट कॉलम का वैल्यू काउंट हम इस तरीके से देख लेंगे। सबसे ज़्यादा क्लीवलैंड का है, फिर हंगरी का है, फिर वीए लॉन्ग बीच का है, फिर स्विट्जरलैंड का है। तो हमारे पास कुछ इस तरीके से आ गया। अब हमने आगे क्या करना है, हमने ये आउटपुट यहाँ पे लिखनी है और आप देखें कि मैं ये आउटपुट का कॉलम जो है इसको उठा के मैं नीचे ले आता हूँ ताकि हमारी आउटपुट जो है वो साथ साथ बनती जाए और हमें एट द एंड ना लिखनी पड़े। मैं यहाँ पे इस आउटपुट में लिखता हूँ कि हमारे पास सबसे ज़्यादा क्लीवलैंड है, with 304 data set. यहाँ पे मैं लिखता हूँ we have highest number of patients मैं कहूँगा, या मैं कह देता हूँ patients from the, uh, we have highest numbers of, uh, uh, people from Cleveland, ठीक है, है 304 एंड लोएस्ट फ्रॉम, कहाँ से हैं जी लोएस्ट? स्विट्जरलैंड से। हम हाईएस्ट और लोएस्ट जो है वो यहाँ पे दे देते हैं, ठीक है। इसकी परसेंटेज काउंट करनी है तो आप वो भी कर सकते हैं। I am just giving you an idea कि आप किस तरीके से इसको लिखेंगे। यहाँ तक आपको समझ आ गई। अब आउटपुट मैं साथ साथ लिखता जा रहा हूँ और यहाँ पे मैंने वैल्यू काउंट बना दिया। अब हमने ये देखना है कि डेटा सेट के कॉलम में कितनी फीमेल्स किस एरिया से हैं, कितने मेल्स किस एरिया से हैं। So now we have to group the data. यहाँ पे जो यूनिक वैल्यूज हैं मैं इसी चीज़ को कॉपी करूंगा, बल्कि यहाँ पे लिखता हूँ, uh, वी हैव टू फाइंड। पहली चीज़, हम अब लिंक बना रहे हैं हर एक डेटा सेट का दूसरे डेटा सेट के साथ, ठीक है। हम count plot, plot of the data set column हम बना सकते हैं। डी एफ एक्स पे डेटा सेट है और मैं अगर इसको ड्रॉ करूं तो it will look like this. ये काउंट प्लॉट है और इसको आप सेपरेट भी कर सकते हैं। और आप कैसे करेंगे, कलर के साथ, या आप कलर इज इक्वल टू, और यहाँ पे मैं कह देता हूँ से फॉर एग्जांपल, अ, बल्कि नहीं, ह्यू करेंगे, ह्यू इज इक्वल टू, इसको मैं कर देता हूँ सेक्स से, तो ये हमें male female male female male female का पता चल जाएगा यहाँ पे। अब अगर आप गौर करें, सबसे ज़्यादा मेल्स जो हैं 200, बल्कि हंगरी में सबसे ज़्यादा मेल्स हैं, गौर करें अगर, और आपके पास क्लीवलैंड में उससे कम मेल्स हैं और वी ए लॉन्ग बीच में सबसे कम मेल्स हैं, अ, स्विट्जरलैंड में सबसे कम मेल्स हैं। और अगर आप चाहें तो इस तरह का जो प्लॉट है वो प्लॉटली में भी बना सकते हैं। सो मैं यहीं पे प्लॉटली से बनाता हूँ। कैसे बनाएंगे हम, fig is equal to P x dot, यहाँ पे हम बनाएंगे काउंट प्लॉट। लेट्स सी अगर यहाँ पे आता है, या काउंट प्लॉट नहीं है यहाँ पे, लेट्स सी प्लॉटली, प्लॉटली के थ्रू काउंट प्लॉट बना के देखते हैं। अ, उह, इसका एक और तरीका ये है, क्योंकि मैं मिनिमाइज कोडिंग की तरफ जा रहा हूँ, make the same plot with Plotly. मैं यहाँ पे कंट्रोल आई करके लिखता हूँ और इट विल शो मी कि किस तरीके से आप प्लॉट बना सकते हैं। लेट्स सी, मैं यहाँ पे एक्सेप्ट करता हूँ। I know कि प्लॉटली जो है वो अच्छा प्लॉट नहीं बनाएगी, I can understand that, but we will see.
ये चेक करें, प्लॉटली जो प्लॉट बनाया उसने हर एक वैल्यू को इस तरीके से स्टैक कर दिया, ठीक है। और जो आप बैक, बाकी देख रहे हैं, मेल को देखेंगे तो वो सेपरेट आएगा, फीमेल को देखेंगे तो सेपरेट आएगा, ठीक है। So you don't need to worry about that, क्योंकि स्टैकिंग जो है वो बेसिकली प्लॉटली के अंदर होती है। अगर आप दूसरा प्लॉट देखेंगे तो that will show different thing, वो इस तरीके से प्लॉट है, तो आप इसको भी बना सकते हैं। लेकिन मैंने प्लॉटली को क्यों बनाया, because I can have a look closely by zooming in like this, और यहां से मुझे नंबर पता चल सकता है, ठीक है। So I can have a look और यहां से मुझे काउंट पता चल जाएगा, which I already know that by the way. So ये प्लॉटली के थ्रू बना के मैं मेल और फीमेल को सेपरेटली देख सकता हूँ। आप देख सकते हैं कि सबसे कम फीमेल्स हैं वीए लॉन्ग बीच में, सबसे ज़्यादा फीमेल्स हैं क्लीवलैंड में, वो भी सौ से कम है। मेल्स जो हैं सबसे ज़्यादा हैं हर डेटा सेट में, लेकिन हंगरी में सबसे ज़्यादा है, फिर क्लीवलैंड में, फिर स्विट्जरलैंड, फिर वीए लॉन्ग बीच और फिर स्विट्जरलैंड, ठीक है। ये सिर्फ विजुअलाइजेशन के बेस पे मैं कर रहा हूँ, इस वजह से मैं इसको यहाँ पे कमेंट आउट करता हूँ, बेटर प्लॉट्स विद प्लॉटली। यहाँ पे मैंने प्लॉटली के साथ इसको प्लॉट बना दिया, सिंपल जी, ये आपको समझ आ गई होगी। और ये प्लॉटली के थ्रू मैंने प्लॉट बनाया, and then you can have a look कि कहाँ पे मेल ज़्यादा है और कहाँ पे फीमेल ज़्यादा है, and this will give you an idea. सबसे कम फीमेल्स कहाँ पे हैं, अगर कोई क्वेश्चन पूछता है तो सबसे कम फीमेल्स जो हैं वीए लॉन्ग बीच में है, सबसे ज़्यादा फीमेल्स हैं क्लीवलैंड में। तो यही चीज़ हम यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे। अब इसको मैं आगे ले गया हूँ क्योंकि सात नंबर पे हमने वैल्यू काउंट को बताया कि, uh, the number of females in this data set are the highest number of females in this data set, highest number of females in this data set are from Cleveland. Cleveland मैं यहीं से भी कॉपी करने की कोशिश कर सकता हूँ, but I can also do that like this. And lowest from VA Long Beach, तो ये VA Long Beach से, ठीक है। मैं नंबर नहीं यहाँ पे लिख रहा, राइट। अगर आप लिखना चाहते हैं तो आपके पास वैल्यू काउंट भी आ सकती है। वो कैसे आएगी, you can make a value count, और यहाँ पे मैं कहता हूँ for example print the value count of data set column grouped by sex, ठीक है। सो आप यहाँ पे इसको डेटा सेट के कॉलम को भी लिख सकते हैं। फॉर एग्जांपल डेटा सेट के कॉलम को अगर हम लिखें, से फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं लिखता हूँ डॉट ग्रुप बाय, और इसको हम कर देते हैं जनाब सेक्स की बेस पे ग्रुप बाय, और यहाँ पे हम कर देते हैं data set value count. Let's see अगर ये प्रिंट होती है, इसके इर्द गिर्द मैं ब्रैकेट लगाता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ प्रिंट यस, तो ये हमारे पास जनाब मेल और फीमेल तीनों आ गई हैं हमारे पास। ये सतानवे, इक्यासी, दस, छः, हंगरी में हमारे पास ये है। तो आपके पास नंबर भी आ गया, क्लीवलैंड में सतानवे है और वी ए लॉन्ग बीच में छः है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सतानवे, नाइन्टी सेवन, और लॉन्ग बीच में छः है, यहाँ पे लिख देता हूँ छः। अभी आप देख रहे हैं कि हमें अच्छा खासा काम करना है, सो बियर विद मी, ये ना हो कि आप लोग परेशान हो जाएं और आपसे काम ना हो। तो मैं सेम वही चीज़ लिखूंगा, the highest number of males in this, in this data set are from, are from, अच्छा हाईएस्ट नंबर ऑफ मेल्स कहाँ से हैं जी, हंगरी से, ठीक है, and lowest from Switzerland, Hungary, और उनका काउंट है दो सौ बारह, दो सौ बारह। अब आप देख रहे हैं कि जो बंदा सिर्फ और सिर्फ, अ, गिटहब कोपायलट को यूज करेगा, ही और she can not work. Switzerland, Switzerland से कितने हैं जी, एक सौ तेरह, स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड, ठीक है, एक सौ तेरह। सो ये साथ साथ मैं आउटपुट लिखता जा रहा हूँ और ये मेरी रिपोर्ट तैयार हो रही है बाय the way, और ये मेरा अभी तक के काम की आउटपुट है, ठीक है। यहाँ पे आपको समझ आ गई कि अब हमारा डेटा एक कॉलम से हम चले, दूसरे कॉलम पे गए, तीसरे कॉलम पे गए। अब एक चीज़ जो रहती है यहाँ पे वो है एज की। So now we have to group the data by age, और एज की बेस पे हम देखेंगे कि कैसे हमारा डेटा जो है वो नजर आता है। मैं यहाँ पे क्या करूँगा, लेट्स सी, यहाँ पे यस, यहाँ पे हम करते हैं जनाब make a plot of age column using Plotly and coloring by dataset column, simple. तो ये हम बनाते हैं। ये आपके पास जनाब डेटा सेट आ गया हर एक जगह का। और अगर आप गौर करें तो यहाँ पे आपके पास सेंटर जो है 54 टू 55, 21, 7 और इस तरीके से नज़र आएगा। और प्लॉटली का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि आप इसको वन बाय वन करके देख सकते हैं। और जो आप देखें यहाँ पे वी ए लॉन्ग बीच की जो एवरेज है वो 62 से 63 है। स्विट्ज़रलैंड की अगर एवरेज देखें तो ये डिफरेंट है, 60 से 61। हंगरी की अगर देखें तो ये डिफरेंट है। क्लीवलैंड की देखें तो ये डिफरेंट है। और इन सभी की इकट्ठी देखें तो दैट वुड बी डिफरेंट। अगर आप स्टैकिंग देखें तो वो यहाँ पे आएगी 53, 54 पे, लेकिन अकेले अकेले की एवरेज डिफरेंट है। और अगर आप गौर करें इस चीज़ पे तो ये पैटर्न आपको बताता है कि हर कंट्री का डेटा डिफरेंट तरीके शो कर रहा है। So you can have a look, V A Long Beach के ऊपर ये चीज़ है, स्विट्जरलैंड के ऊपर ये चीज़ है, हंगरी के ऊपर ये चीज़ है, एंड देन क्लीवलैंड के ऊपर आपके पास ये वाली आउटपुट आ रही है। तो यहाँ तक आपको समझ आ गई होगी कि आपकी आउटपुट किस तरीके से नजर आ रही है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया तो please write down in the chat section ताकि मुझे समझ लगे, and then we can have a look it into it together. अब ये तो हो गया हमारे पास सिंपल एक प्लॉट के through. Now what we will do, print the mean Median and mode of age column grouped by data set column, हम उसको लिखेंगे, ठीक है। और इस, इस तरीके से हम करेंगे ग्रुप बाय के हमारे पास जो चीज़ें हैं वो सारी की सारी नज़र आए हमें, ठीक है। मैंने यहाँ पे इसको एंटर किया and then have a look here. Data set Cleveland का हमारे पास ये है, हंगरी का ये है, स्विट्जरलैंड का ये है, लॉन्ग बीच का ये है। नेम हमारे पास है एज, फिर data set Cleveland, Long Beach और इस तरीके से हमारे पास आ गया और ये हमारे पास थर्ड है। तो सबसे पहली चीज़ हमारे पास मीन है, ये वाली। तो मैं यहाँ पे अगर लिखूँ मीन ऑफ डेटा सेट, अगर मैं ये लिखूं और आपको इस तरीके से दिखाऊं then you can have a look. और इसी तरीके से हम मीडियन कर लेंगे और इसी तरीके से हमारा मॉड हो जाएगा। And then we can print all of them together. Sorry for that, there is something wrong. अच्छा जी, इस ब्रैकेट का बंद होना भी ज़रूरी है। एफ स्ट्रिंग यूज़ कर लेते हैं, एफ, और यहाँ पे इसके इर्द गिर्द आएगी दरमियानी ब्रैकेट, करली ब्रेसेस वाली। ओके जी, ये एक ब्रैकेट हो गई, ये दो ब्रैकेट हो गई। आ, क्या मसला आ रहा है जनाब, का क्या इशू है? Oh, I see, I didn't close the quotation marks. Now it's fine. Let's run this first. It's working fine. ये हो गया जो mean of the data set, और इसके बाद आ जाएगा median of the data set, और ये आपके पास आ गया मॉड। और यहाँ पे मैं एक काम और करता होता हूँ, प्रिंट करके मैं लाइन सेपरेशन लगा देता होता हूँ, ये वाली, जिससे क्या होता है आपकी लाइन एक ऑटोमेटिकली जो है वो बन जाती है, which separates the output, something like this. Okay, तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास mean of the data set ये है 54, 47, 55 एंड 59, बहुत ही डिफरेंट है। मीडियन भी डिफरेंट है, ठीक है, और जो हमारा मॉड है हर डेटा सेट का वो भी डिफरेंट है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किसी कंट्री में आपके पास जो मीन मीडियन मॉड है, इसका मतलब ये है कि आपकी ऑन एन एवरेज वहाँ पे Heart Disease के जो चांसेस है या जो पेशेंट थे इस डेटा सेट के, उनकी एज डिफर कर रही है। So you can write down this output by making a sentence, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पे खुद भी लिख सकता हूँ, but you have to write it down. तो मैं यहाँ पे इसको यहाँ पे लेके आता हूँ कि आपने मीन, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जनाब, write down the observations here about mean, median and mode of data set, data set, uh, of age column grouped by data set, of age column grouped by data set column, right जी। तो इससे क्या होगा, इससे कम से कम आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आप कि, किस जगह पे खेल रहे हैं and how you are actually working on the data set, right. तो ये आपकी ऑब्जर्वेशन है, ये आपने लिखनी है। मैंने आपको तरीकाकार बता दिया कि कैसे आप आउटपुट देखते हैं और किस तरीके से आप चीज़ों को लिखते हैं। अब एक और चीज़ जो हमने देखनी है यहाँ पे, दैट इज़, आई नो कि हम आहिस्ता आहिस्ता चल रहे हैं, लेकिन आप देखें कि हमारे पास डेटा को समझने की सलाहियत कितनी आ रही है, and then we can have a look कि हमारे पास डेटा कैसा जा रहा है। अब चलते हैं सीपी के कॉलम पे। What is CP? CP जो है हमारे पास वो है जनाब, अगर आप यहाँ पे आएँ, दिस सेज कि ये चेस्ट पेन है और इसकी तीन टाइप्स हैं, typical angina, atypical angina, non anginal and asymptomatic. तो मैं क्या करूँगा, इन चार की चार टाइप्स को जो सीपी है यहाँ पे चेस्ट पेन को मैं नीचे ले आऊँगा और यहाँ से इनकी वैल्यूज़ को मैं एक एक करके आगे ले जाऊँगा ताकि मेरे पास ये चारों की चारों कुछ इस तरीके से नज़र आएँ। और I can also write one dot ताकि मेरे पास इनकी वैल्यूज़ जो हैं वो इस तरीके से मेरे पास आ जाएं। Three dot and this one is four dot, by the way four dot, and here you go, right. ये मैंने इसको किया। अब आपको समझ आएगी कि चेस्ट पेन में टिपिकल एंजाइना है, एटिपिकल एंजाइना है। एंजाइना कहते हैं चेस्ट पेन को, अगर आपको नहीं पता तो आप इसको सर्च भी कर सकते हैं। Typical, atypical, non anginal and asymptomatic, ठीक है। अब हम चौथे कॉलम पे गए हैं सीपी पे, तो हम टिपिकल, एटिपिकल और बाकी चीज़ों को हम देखेंगे, but I can write down directly कि हम अब क्या करने वाले हैं, सीपी कॉलम को देखेंगे। सो मैं यहाँ पे एक हेडिंग और दे देता हूँ, लेट्स एक्सप्लोर सीपी कॉलम, ठीक है। और जैसे मैं ये लिखूंगा आप देखिएगा कि हमारे पास सीपी के आगे चेस्ट पेन, ठीक है, और ये यहाँ पे इसको मैं एंटर करता हूँ। अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे हिस्टोग्राम बनाएंगे एज के कॉलम का, और या हम कोई और काम कर सकते हैं। स्टार्ट में मैं लिखता हूँ value count of CP column. सबसे पहले वैल्यू काउंट उसका निकालते हैं, तो ये इसका वैल्यू काउंट आ गया। आपको समझ लगी, asymptomatic, non anginal, atypical angina, typical angina. So सबसे पहले एसिम्टोमेटिक लोग होते हैं जिनको पेन ही नहीं होती चेस्ट में। कुछ होते हैं नॉन एंजाइनल, यानी कि ये एसिम्टोमेटिक का मतलब है जो सिम्टम्स नहीं शो करते, नॉन एंजाइनल मतलब जिनको पेन नहीं होती, एटिपिकल एंजाइना मतलब जो इरेगुलर हो सकती है पेन, टिपिकल का मतलब है कि ये हर सभी को होती है। So these are four types. मैं इसकी डिटेल में नहीं जाता, लेकिन इन चार कैटेगरीज के बेस पे मैं एज के कॉलम को ड्रॉ करना चाहूँगा, जो मुझे ये बताएगा कि किन एज स्पैन के अंदर ज़्यादा पेन होती है, किस एज स्पैन में ज़्यादा पेन होती है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, draw the plot of age column column based या grouped by grouped by anginal grouped by CP column grouped by CP column. अब हम इसको यूजिंग प्लॉटली में कर देता हूँ ताकि मेरे पास जो सीन है वो सीधा रहे। तो प्लॉटली को यूज़ करके हम यहाँ पे प्लॉट बनाते हैं and here you go, you can have a look कि जैसे मैं सबसे पहले टिपिकल एंजाइना पे जाता हूँ तो एज रैंडम है, यानी कि ऐसे लोग भी हैं जिनको होता नहीं है एंजाइना, मतलब इस एज ग्रुप में, इस बिन में सत्तर से ऊपर यहाँ पे चेस्ट पेन हो ही नहीं रही, ठीक है। तो ये आपके पास एक आउटपुट है। टिपिकल एंजाइना आपके पास यहाँ पे अवेलेबल ही नहीं है। जब सबसे ज़्यादा है वो है बासठ से तिरसठ साल की उम्र में छः लोगों को, ठीक है, और ये भी कोई बहुत बड़ी अमाउंट नहीं है। अब चलते हैं एसिम्टोमेटिक में। एसिम्टोमेटिक जो है वो बेसिकली काफ़ी लोगों को ये Heart Disease के अंदर एसिम्टोमेटिक एंजाइना होती है, यानी कि सिम्टम नहीं होती। फिर अगर आप जाएं नॉन एंजाइनल पे तो आपके पास कुछ इस तरीके से नॉन एंजाइनल सीपी जो है चेस्ट पेन है। फिर आपके पास है जनाब एटिपिकल एंजाइना, ठीक है। अब मुझे पता है कि आप में से काफ़ी लोग हैं जो इस वक्त इस बात से परेशान हैं कि ये एंजाइना क्या होता है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक गूगल पे सर्च करते हैं, गूगल पे जाते हैं एंजाइना मीनिंग। तो एंजाइना जो है basically a typical a type of chest pain caused by reduced blood flow to heart, ठीक है। तो ये चेस्ट पेन है जो रिड्यूस करती है ब्लड फ्लो को to heart. Angina is a symptom of coronary artery disease, तो इसको नहीं हम देखते, लेकिन विकिपीडिया या आप कह लेंगे सिंपली ये चीज़ क्या है, ये चेस्ट पेन होती है जब आपका ब्लड फ्लो नहीं जाता। तो सिंपल यहाँ पे आपको समझ आ गई। तो ये इस तरीके से आप सर्च आउट करते हैं चीज़ों को। अब आपने इसकी आउटपुट भी यहाँ पे लिखनी है और आपको ये मैंने एज के बेस पे ये प्लॉट बना के दिखाया। आप ये जो काउंट प्लॉट है इसको भी बना सकते हैं। मैं सिंपली यहाँ पे यहाँ लिख देता हूँ काउंट प्लॉट ऑफ, यहाँ पे सीपी कॉलम बाय, हम इसको कर लेते हैं डेटा सेट कॉलम भी कर सकते हैं या हम सेक्स के कॉलम के साथ भी कर सकते हैं। तो सेक्स के कॉलम के साथ हम करेंगे तो हमारे पास जो काउंट प्लॉट है सेक्स कॉलम, तो काउंट प्लॉट हमारे पास बनेगा S N S dot count plot और हमने बनाना है ये डेटा सेट डी एफ है comma X is equal to, यहाँ पे हम कर देते हैं, नहीं सच काउंट प्लॉट एज का नहीं बनेगा, सी पी कॉलम का बनाना है grouped by sex column. So यहाँ पे मैं करता हूँ C P comma hue, C P comma hue is equal to sex and इसको हम इस तरीके से प्लॉट कर देते हैं। तो यहाँ पे हमें समझ आ जाएगी ऑब्वियसली के मेल और फीमेल की बेस पे हमारे पास कहाँ पे सबसे ज़्यादा वेरिएशन आ रही है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास सबसे ज़्यादा काउंट जो है वो एसिम्टोमेटिक लोगों का मेल्स में है, फीमेल्स में कम है। और फीमेल्स में कम क्यों है? क्योंकि फीमेल्स की तादाद जो है वो बेसिकली हमारे पास डेटा सेट में है ही कम, ठीक है। सो ये तो हो गया काउंट प्लॉट ऑफ सेक्स, ठीक है, इस तरीके से। अगर मैं चाहूँ इसी को, सॉरी, कॉपी करता हूँ और यहाँ पे एक और टाइप का प्लॉट बनाता हूँ, सेक्स कॉलम के बजाय इसको डेटा सेट के साथ मैं रखता हूँ कि कहाँ पे सबसे ज़्यादा होता है। तो मैं यहाँ पे डेटा सेट लिख देता हूँ एंड here you go. तो आपको हर एक डेटा सेट जहाँ से आपने लिया है उनका पता चल गया कि सिम्टोमेटिक कहाँ पे है, नॉन एंजाइनल कहाँ पे है, टिपिकल एंजाइना कहाँ पे और टिपिकल एंजाइना कहाँ पे है। अब हम हर चीज़ की बेस पे उनको देख रहे हैं। अब हम अगला काम क्या करेंगे, एज की बेस पे ड्रॉ करेंगे, which we have already done here, ठीक है। सो ये इस तरीके से हम अगले पैरामीटर को पिछले पैरामीटर के साथ लिंक अप करते जा रहे हैं ताकि हमें चीज़ों की समझ आ जाए। अब इस पे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि यार हम जो काम कर रहे हैं ना, this is very big. I know कि आपको अभी मसले मसाइल आने हैं इसके अंदर, but I am going to say कि ये जो प्रोजेक्ट है अगर आप इस तरीके से करेंगे ना, ये प्रोजेक्ट अगर आप कहीं पे प्रेजेंट भी करेंगे, बिलीव मी, वो आप रश को, रश का क्या उसको बोलते हैं, उनको आप पे रश्क आएगा। यस, क्यों? क्योंकि ये काम ही ऐसा है, आपके सामने है यार। ये मैंने सीपी लिखा, I know here and there you have to improve few things, लेकिन वो बाद में भी करते जाएंगे। सो यहाँ पे आपने क्या करना है, अब अगली ऑब्जर्वेशंस क्या लिखनी है मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ। Write down the observations from CP column, ठीक है, हियर, ठीक है, आपने ये लिखनी है। अब ये चीज़ें आपने क्यों लिखनी है मैं आपको इस वजह से बता रहा हूँ ताकि आपको समझ लगे कि आप जो काम कर रहे हैं वो आपने ही करना है, मैं सिर्फ आपको एक डायरेक्शन दे रहा हूँ। आगे चलते हैं जी, ट्रेस्ट टी रेस्ट बीपीएस, पता नहीं क्या है ये, I don't know about that, let's see. T rest BPS, यहाँ पे ये कहते हैं कि जी resting blood pressure, resting blood pressure in M M H G, mercury का ये यूनिट होता है, on admission to the hospital, यानी कि जब कोई पेशेंट हॉस्पिटल में एडमिट हुआ है उस वक्त उसका रेस्टिंग ब्लड प्रेशर कितना था, टी रेस्ट ब्लड प्रेशर्स, ठीक है, on the time of admission, T rest blood pressures in M M H G. तो हमें यूनिट से अभी फिलहाल कोई लेना देना नहीं है, ब्लड प्रेशर ब्लड प्रेशर होता है एंड we know कि हमारे पास किस तरीके से ब्लड प्रेशर जो है वो काउंट होता है। सो मैं यहाँ पे लिखूंगा let's deal, let's explore the, मैं यहाँ पे कहूँगा T rest resting blood pressure column, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ the, the, the normal resting blood pressure is, और मुझे पता होना चाहिए क्या है, और आपको भी पता है कि वन ट्वेंटी बाई एटी है। If a person is resting and blood pressure is higher than normal, it's called high, pre-hypertension. The, the systolic number is pressure, ये, ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन मैं सिंपली क्या करूँगा, सिंपली इसको इस तरीके से लिख लूँगा, इससे कम हो या ज़्यादा हो that is wrong, ठीक है। आपने यहाँ पे लिखना है यहाँ पे लिखना है आपने right here what will happen if the blood pressure is high और लो, ठीक है, उन कंडीशंस को क्या बोला जाता है और उसकी बेस पे आप बिनिंग कर सकते हैं। And then you can bin the data, bin the data based on those values, ठीक है। ये एक बहुत बड़ी इंफॉर्मेशन है कि जब एक पेशेंट आपके पास एडमिट हुआ है हॉस्पिटल में, जहां पे रेस्टिंग ब्लड प्रेशर चेक हो रहा है, ये आपको क्या इंफॉर्मेशन देता है। लेट्स सी, मैं यहां पे लिखता हूं सिंपली, मैंने क्या करना है, अब मैंने ये कॉलम जो है टी रेस्ट बीपीएस इसको लेना है। अब इसको मैं चेक करता हूं, सबसे पहले इसके वैल्यू काउंट चेक करता हूं। सो वैल्यू काउंट कैसे चेक करेंगे? बाय द वे एक चीज जो मैं बतानी आपको भूल गया, जब आप इन्फो की कमांड लगाते हैं which I put in the beginning here, आप यहां पे चेक करते हैं कि मिसिंग वैल्यूज कहां पे हैं। आई नो कि सीपी कॉलम तक कोई भी मिसिंग वैल्यूज नहीं थी, आप चेक करें, ठीक है, क्योंकि मैंने स्टार्ट में इसे देख लिया था। लेकिन टी रेस्ट ब्लड प्रेशर में आपके पास मिसिंग वैल्यूज आ गई हैं, और फिर यहाँ पे भी मिसिंग वैल्यू, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, अगले सभी में मिसिंग वैल्यूज हैं other than the last column called num. तो हमने क्या करना है, अब मिसिंग वैल्यूज को इंप्यूट करना है based on the category of the column, ठीक है। अब यहां से हमारा मिसिंग वैल्यूज का सीन स्टार्ट हो गया विच इज 861। हमारे पास वैल्यूज हैं टी रेस्ट ब्लड प्रेशर की, और हमने फिर आगे चलना है। By the way you have to write down कि किस कॉलम के अंदर मिसिंग वैल्यूज हैं और कितनी है। अब हमारा काम मिसिंग वैल्यूज का स्टार्ट हो गया, क्योंकि हम कॉलम बाय कॉलम चल रहे हैं, इस वजह से हमें देखना पड़ेगा। First of all we have to find, या मैं यहां पे लिखता हूं find the value counts, counts अंग्रेज आ गया, of T rest BPS column. हम देखते हैं, तो हम यहाँ पे जनाब वैल्यू काउंट देखते हैं, तो ये हमारे पास क्योंकि न्यूमेरिक है इस वजह से हमें वैल्यू काउंट की ज़रूरत नहीं है। हमारे पास जो सीन आएगा वो ये है कि हम इसका समरी देख सकते हैं। लेट्स सी, यहाँ पे समरी अगर आती है तो not here dot describe, let's see, yes describe आप इसका देख सकते हैं। तो जब भी आपका कॉलम न्यूमेरिक होगा you can find the describe column, और इसमें सारी की सारी चीजें आ जाएंगी, मीन मीडियन मॉड भी। अब आहिस्ता आहिस्ता आप देख रहे होंगे मैं एडवांस लेवल पे आपको लेके जा रहा हूँ। एज के कॉलम के साथ मैंने ये काम नहीं किया था because I just wanted to make a kind of base for you, but now we can put age के कॉलम के ऊपर हम यही वाली चीज लगा सकते हैं डिस्क्राइब की। So let's summarise the age column. अब यहाँ पे डीएफ के अंदर age dot describe dot T अगर आप लिखेंगे तो it will show like this. Transpose अगर हम करते हैं, लेट्स सी, ट्रांसपोज क्यों नहीं हो रहा, तो लेट मी सी कि ये ट्रांसपोज क्यों नहीं हो रहा, डॉट टी हम्म, खैर, ट्रांस, ट्रांसपोज द कॉलम, मैं भी भरावा ही किया सी। No, it's not getting transpose, कोई तो मसला है दिया, we will resolve this later on, क्योंकि ये प्रायोरिटी पे नहीं है चीज़। तो एज के कॉलम के अंदर हमने ऐसे कर लिया था। अब मैंने आपको बताया कि आप न्यूमेरिक कॉलम को इस तरीके से डील कर सकते हैं। तो इसकी वैल्यू काउंट नहीं आएगी, इसका हमारे पास आएगा ऑब्वियसली 861 है तो 920 टोटल है, we know that in the beginning. तो हमारे पास कुछ मिसिंग वैल्यूज हैं, मीन हमारा 132 है, स्टैंडर्ड डेविएशन हमारे पास इतनी है, मिनिमम हमारे पास वैल्यू 0 है, मैक्सिमम हमारे पास दो हज़ार दो सौ है। तो इसका मतलब है कुछ लोगों का हैवी ब्लड प्रेशर भी गया रेस्टिंग स्टेज का, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास जो है स्टैंडर्ड डेविएशन 19 है, मिनिमम इतना है 25 और 50 और फिर 75 हमारे पास, यानी कि ये क्वार्टाइल फर्स्ट है, सेकंड एंड थर्ड क्वार्टाइल है। एक बात जो समझने वाली है वो ये है कि ये तो ब्लड प्रेशर जो आपके पास T rest resting blood pressure है, ये आपके पास M M H G on admission to the hospital है, ठीक है। अब ये वाला ब्लड प्रेशर कौन सा ब्लड प्रेशर है, अगर आप मिनिमम को काउंट करें तो ये आपके पास आता है 0, ठीक है, मैक्सिमम हमारे पास है 200। अब हमने एक चीज चेक करनी है जिसको हम कहते हैं हिस्ट प्लॉट बना के। For example create a hist plot of T rest B P S column. उसके लिए हम क्या करेंगे, सिंपल हिस्ट प्लॉट बनाएंगे और यहां पे आप चेक कर सकते हैं कि आपका 120 वाली जो रेंज है वो नॉर्मल है और उससे ऊपर है, तो हम लोएस्ट ब्लड प्रेशर की बात नहीं यहाँ पे हो रही, आपके हाईएस्ट की हो रही है, 120/80 जो होता है उस तरीके से हो रही है। तो हम यहाँ पे रेस्टिंग ब्लड प्रेशर की बात करेंगे। So normal resting blood pressure कितना होता है, नॉर्मल रेस्टिंग ब्लड प्रेशर कितना होता है, तो अगर आप उसको देखें तो वो लेस देन 120/80 होता है। बट हम, हमारे पास अगर एक वैल्यू है तो हम इसको कैसे चेक करेंगे, we have to see, right. तो कुछ लोग डॉक्टर्स कहते हैं कि 90 से भी ऊपर हो जा सकता है, बट वी विल सी। यहां तक आपको क्लियर हो रही है बात या नहीं? मेरे ख्याल से क्लियर हो जानी चाहिए। सो, हमारे पास ये रेंज आ रही है जी ब्लड प्रेशर की, बट हमारे पास जो मिसिंग वैल्यूज हैं उनको पहले फाइंड आउट करते हैं, बिकॉज वी फाउंड आउट कि मिसिंग वैल्यूज हैं। डील विद मिसिंग वैल्यूज, ठीक है, वैल्यूज।
in T rest column. और उसको हम क्या कर सकते हैं, पहले तो परसेंटेजेस उसकी फाइंड आउट करेंगे और उसके लिए ये फॉर्मूला है हमारे पास, ये हमारे पास परसेंटेजेस है। तो मैं यहाँ पे बिल, बिल्कुल लिख देता हूँ पहले कि print the percentage in missing value T rest blood pressure is this. ये हमारे पास परसेंटेज है जनाब 6.41%, सही है। तो हम इसको इंप्यूट करेंगे, impute the missing values of T rest BPS column with, मैं मीन के साथ नहीं करने वाला, यूजिंग के एन एन या इटरेटिव इंप्यूटर कर लेते हैं, इटरेटिव इंप्यूटर, ठीक है। हमें इटरेटिव इंप्यूटर पहले बनाना पड़ेगा, ठीक है। इटरेशन जो है आप यहाँ पे लिख सकते हैं, जो मैंने आपको बड़ी डिटेल में बताई हुई है। तो इटरेशन 10 है, रैंडम स्टेट में यहाँ पे 42 कर देता हूँ ताकि एक ही दफ़ा हो, बार बार ना हो हमारी। और फिर हम क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट बनाने के बाद हमने इंप्यूटर को फिट ट्रांसफॉर्म भी करना होता है, so we have to look into that. और उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम टी रेस्ट ब्लड प्रेशर के ऊपर ये वाला कॉलम लगाएंगे, ठीक है, और ट्रांसफॉर्म भी करेंगे डेटा को, और इस तरीके से आप इसको ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं या फिट अंडरस्कोर ट्रांसफॉर्म भी यूज़ कर सकते हैं, but it's up to you. तो मैंने इस तरीके से इसको इटरेटिव इंप्यूटर के थ्रू लगा दिया। हमारे पास जितना भी कॉलम है सारे के सारा हो जाएगा। And then we have to find, check the missing values at the end, और उसके लिए हम क्या करेंगे, print missing values. Let's see, got an expected keyword argument iterations. Okay, so I will write यहाँ पे इटरेशन की बजाय मैक्स इटरा आना है मेरे ख्याल से, max, yes, maximum iterations, not yet, equal to, now it's fine. So आप देख सकते हैं कि हमारी वैल्यूज इंप्यूट हो चुकी हैं। Now we have zero, zero missing values. तो इट्स वेरी सिंपल। तो मैंने इस कॉलम के साथ इटरेटिव इंप्यूटर को तो मैंने इंप्यूट कर लिया। अब मैं क्या करूंगा, let's impute other columns with missing values. तो हम सबसे पहले तो देखेंगे कि हमारे कॉलम्स कौन-कौन से हैं मिसिंग वैल्यूज के। तो हम करेंगे प्रिंट, प्रिंट, तो हम करेंगे मिसिंग वैल्यूज इन कॉलम। तो मैं यहाँ पे df dot is null dot sum और इसको सॉर्ट के साथ, बल्कि प्रिंट की बजाय df dot is null dot sum divided by length multiplied by 100, ये हम करते हैं तो हमारे पास यहाँ पे परसेंटेजेस आ गई हैं। मैं इन सभी को डॉट सॉर्ट वैल्यूज करता हूँ, डॉट सॉर्ट वैल्यूज़ और असेंडिंग फॉल्स करते हैं, तो ये मेरे पास आ गया। अब हमारे पास C A, thal, slope, F B S, old peak, thal एक, एक्स गैंग, कोल और, और भी हमारे पास वैल्यूज़ हैं, यानी कि ये वाले कॉलम हैं हमारे पास जिनकी मिसिंग वैल्यूज़ हैं। अब हम क्या कर सकते हैं, इन सारे कॉलम्स को हम मिसिंग वैल्यूज़ के थ्रू इम्प्यूट कर सकते हैं, लेकिन उससे भी पहले हमें देखना होगा कि ये कॉलम्स की कैटेगरीज कौन-कौन सी हैं, और उसको देखने के लिए हम बारी-बारी देखेंगे कि इन कॉलम्स में कौन-कौन सी चीज़ें जो हैं वो समा रही हैं। तो मैं सबसे पहले बात करूंगा, हम यहाँ पे देखते हैं डी एफ डॉट इन्फो और यहाँ पे हम फाइंड आउट कर सकते हैं कि कौन सा कॉलम क्या है। सी ए हमारे पास क्या है जी, ये फ्लोट है तो न्यूमेरिक वैल्यू है। टी एच ए एल क्या है, ये भी हमारे पास एक ऑब्जेक्ट है टी एच ए एल, तो मैं इसको नहीं देखता अभी। फिर स्लोप हमारे पास क्या है उसको मैं देखता हूँ, ये हमारे पास स्लोप है, ये भी ऑब्जेक्ट है, इसको भी इग्नोर करता हूँ। F B S, F B S हमारे पास एक कॉलम है जो ऑब्जेक्ट है, इसको भी अभी इग्नोर करता हूँ। ओल्ड पीक, ओल्ड पीक हमारे पास क्या है जनाब, ये फ्लोट है, तो C A and old peak ये दो हमारे पास कॉलम हो गए, C A comma old peak, ठीक है। और फिर हमारे पास अगला आ जाता है जनाब ओल्ड पीक के बाद थैलेक, थैल, T H A L C H, तो मैं इसको सिंपली देखता हूँ, ये भी फ्लोट है, मैं इसको भी लिख लेता हूँ अपने पास, तो ये मेरे पास थाल भी आ गया, ठीक है, कॉमा, ये मैं सभी के नाम लिख रहा हूँ सिर्फ चेक करने के लिए कि हमारे पास जो न्यूमेरिक वैल्यूज़ हैं वो कौन सी हैं। एक्सैंग, ई एक्स ए एन जी, तो ये 865 नॉन नल वैल्यूज़ हैं और ये ऑब्जेक्ट है तो ऑब्जेक्ट को नहीं हम देखते। C H O L cholesterol level I think so, तो इसको देखेंगे 891 है, ये भी फ्लोट है, इसको भी यहाँ पे लिख लेते हैं सी एच ओ एल, ये भी मैंने लिख लिया। अब आगे चलते हैं, rest E C G, rest E C G देखते हैं कि ये कौन सा कॉलम है। रेस्ट ई सी जी हमारे पास ऑब्जेक्ट है, I will not take this into account for now. अच्छा जी, ये हमारे पास कॉलम है, तो ये हमारे हैं जी न्यूमेरिक कॉलम्स, ठीक है। अब हम इनकी मिसिंग वैल्यूज को इंप्यूट करेंगे सभी की सभी को, और इन सभी के सभी मिसिंग वैल्यूज को इंप्यूट करने के बाद हम दोबारा से चेक करेंगे कि ये किस तरीके से इंप्यूट हो रही हैं, राइट जी। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब हम मैं, मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे डी एफ डॉट इन्फो ऐसे रहने देता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ impute missing values using iterative imputer for, अब मैं ये कॉलम्स के नाम लिख देता हूँ यहाँ पे, कॉलम्स। अब हम देखते हैं, अब हमने क्या किया, इंप्यूटर दोबारा से बनाएंगे और ये डिफरेंट इंप्यूटर होगा पहले इंप्यूटर से, तो मैं इसको इंप्यूटर 2 कह देता हूँ, पहले वाले को इंप्यूटर 1 कह देता हूँ, जस्ट फॉर दिस सेक कि आपको समझ आए कि पहले वाला इंप्यूटर 1 था और दूसरे वाला इंप्यूटर 2 है, इंप्यूटर 2। आप इसको इकट्ठा भी लगा सकते हैं जैसे मैंने पहले बताया। सो, मैं यहाँ तक सारी की सारी चीज़ों को दोबारा से ऊपर वाली को रन करता हूँ। If everything is running fine it will give me like this. Okay जी, तो मैक्सिमम इटरेशन भी मैंने बता दी है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे कॉल करेंगे फिट।
अंडरस्कोर ट्रांसफॉर्म इकट्ठा ही कर देते हैं। The imputer on C A, old peak, thal and col. और इसके लिए हम सिंपली, अ, जो है अपने पास फॉर लूप भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हम इसके अलावा फिट ट्रांसफॉर्म भी यूज़ कर सकते हैं। So we will have the data set like this. तो आप पे डिपेंड करता है कि आपने किस तरीके से कौन सा कॉलम जो है वो यूज़ करना है, इम्प्यूटर को किस तरीके से लेके आना है। मैं यहाँ पे इम्प्यूटर को लगाता हूँ। अब हम क्या करते हैं, मैं इसको रन करता हूँ। रन करने के साथ ही मेरे पास एरर आई है। We will see the error, could not convert string to float, fixed effects, fixed defect. Okay, तो हमारे पास यहाँ पे कोई चीज़ ऐसी है which is not working fine. तो मैं सिंपल सिंपल अगर सिंगल चीज़ों को लगाऊं then we will have an idea. यहाँ पे इम्प्यूटर टू हम यूज़ कर रहे हैं और हम देखते हैं कि किस तरीके से लगता है ये। बल्कि डी एफ के अंदर मैं एक ही कॉलम पे लगा देता हूँ। सो मैं सी ए के कॉलम पे लगा देता हूँ, ठीक है। Imputer two fit transform C A के ऊपर लगाया, अब ये चल पड़ा है। तो सी ए के ऊपर लग गया हमारा इम्प्यूटर टू, ठीक है। और कोशिश यही करते हैं कि यार इम्प्यूटर सभी का सेपरेट बना लेते हैं। It will give me a nice, uh, overview कि हर किसी का इम्प्यूटर हमारे पास सेपरेट बन रहा है, और otherwise we can use the same imputer for each and everything. तो मैं यहाँ पे इम्प्यूटर टू को फिट ट्रांसफॉर्म करके थाल पे, कॉल पे और सभी पे लगा देता हूँ। And at the end I think everything is will be working fine. Okay, something is wrong with some of the columns, 140 number line पे। तो मैं इन दोनों को कमेंट आउट करता हूँ। इस तरीके से एरर्स आपको आती आती हैं। दो ठीक चल रहे हैं, तीसरे पे आता हूँ, ये प्रॉब्लम कर रहा है। और ये प्रॉब्लम क्यों कर रहा है, आई कैन टोटली अंडरस्टैंड। यहाँ पे हमारे पास जो थाल का कॉलम है ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है। हमने इसको लिखना था T H A L C H, समझ आई बात की। यहाँ पे सी एच आना है और यहाँ पे भी सी एच आना है और यहाँ पे भी सी एच आना है। अब आपको अंदाजा हो गया होगा कि इम्प्यूटर जो है वो तब काम करता है जब आपकी जो वैल्यूज हैं वो फ्लोट हैं। तो इस वजह से मैं इसको रन करता हूँ। Now everything is working fine. So हमने जो फ्लोट के कॉलम थे सभी को मिसिंग वैल्यूज को इंप्यूट कर लिया and we have now only the object columns. ये वाले ऑब्जेक्ट कॉलम्स हैं हमारे पास, ठीक है। थाल का है, स्लोप का है, एफ बी एस का है, टी रेस्ट बी पी एस है, एक्स गैंग है एंड रेस्ट ये वाला है हमारे पास। मैं सभी को दोबारा से रन करता हूँ ऊपर वालों को और इसको देखता हूँ तो हमारे पास अब सिर्फ और सिर्फ ये वाले कॉलम रह गए हैं जिनको हमने इंप्यूट करना है। लेट मी सी, ये क्यों नहीं चल रहा।
Value error, okay there is something wrong. मैं इसको सेव करता हूँ पहले, कर्नल साहब को रीस्टार्ट करता हूँ। अक्सर औकात ये भी मसला कर देते हैं ताकि हमारा वन बाय वन हम हर एक चीज़ को लेके चलें। और मैं इसको रन ऑल करता हूँ एंड होपफुल के सभी चीज़ें जो हैं वो रन कर जाएंगी। नहीं करती then we will see everything is showing tick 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 and here is something wrong. Imputer two is not defined. I can totally get it. और यहाँ पे टी रेस्ट बी पी एस पे इम्प्यूटर वन यूज़ होना है और ये आप भी मिस मेरी जो एरर है वो बता रहे थे तो मैंने इसको लगा दिया जनाबे वाला। ये हमारे पास हो गया इस तरीके से एंड यहाँ पे इम्प्यूटर टू हमने यूज़ कर लिया और इसको हम रन करते हैं, एवरीथिंग इज़ फाइन। यहाँ पे हमारे पास ये वाले कॉलम रह गए हैं जिनको हमने इम्प्यूट करना है and all of these columns are क्या हैं, all of these columns are object columns. अब आपको समझ आ गई है कि फ्लोट के लिए मैंने क्या यूज़ किया, इटरेटिव इम्प्यूटर जो मल्टीवेरिएट वेरिएबल्स को देख के आपको इम्प्यूटेशन करके देता है। अब एक चीज़ ये है कि थाल का जो कॉलम है 52% टी एच ए एल, ये है क्या, पहले तो ये देखते हैं। टी एच ए एल हमारे पास है जनाब normal, fixed defect and reversible defect. ये डिफेक्ट का कॉलम है, normal, fixed defect and reversible defect, and we have to think about it, ये है क्या। तो अगर आप गौर करें <clears throat> ये जो कॉलम है ना, ये मैंने अभी गूगल पे सर्च किया एंड इट शोड मी कि थाल का या टी एच ए एल का मतलब ये है कि ये ब्लड डिसऑर्डर है कॉल्ड थैलेसेमिया, ठीक है, और इसकी वैल्यू ज़ीरो है तो there are many other things, other कुछ और है तो ये डिफरेंट है। एक्स गैंग जो डेटा सेट है एक्सरसाइज इंड्यूस्ड एंजाइना, ठीक है, ये उसका कॉलम है। तो आप अगर गूगल पे लिखेंगे ना किस कॉलम का क्या मतलब है, you can find it out, ठीक है। सो मैं अभी जो जाता हूँ वापस अपनी नोटबुक पे, नाउ आई नो कि ये थैलेसीमिया है मेरे पास, normal, fixed defect and reversible defect, ठीक है। अब देखते हैं कि ये चीज़ें किस तरीके से काम करती हैं, क्यूरेबल है या क्यूरेबल नहीं है, वी विल सी दैट। और दूसरी बात, अगर मैं इसको थाल ए सी एच कहता हूँ तो ये कॉलम क्या बताएगा, we will have a look in heart disease column, the person's maximum heart rate achieved, ठीक है, ओके, थाल the person's maximum heart days heart achieved, और आप डिफरेंट नोटबुक्स में भी इनको देख सकते हैं। बाय द वे मैं इस डिटेल में नहीं जा रहा, आप इन कॉलम्स को खुद से भी देख सकते हैं। और हमारा जो मेन काम है ये है कि जनाब ये एक ऑब्जेक्ट का कॉलम है, तो हम वन बाय वन इनको इंप्यूट करेंगे। हमने ऊपर वाले सारे कर लिए, नाउ वी विल सी कि हमारे पास जो टी एच ए एल है वो किस तरीके से कॉलम है। तो उसको देखने के लिए मैं क्या करता हूँ, डी एफ के अंदर T H A L, T H A L और इसको मैं लिखता हूँ वैल्यू काउंट। वैल्यू काउंट मैं देखता हूँ इसका, तो ये है जनाब नॉर्मल फिक्स्ड डिफेक्ट एंड, अ, हमारे पास दूसरा डिफेक्ट। अगर मैं इसको डॉट सम करूंगा, अगर ये 920 बना रहा है दैट्स फाइन, अदरवाइज ये 434 बना रहा है, ठीक है। सो इसका मतलब है विच इज शोइंग के 55% से ज़्यादा हमारे पास मिसिंग वैल्यूज हैं। अब इसको इंप्यूट करना है हमने, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ let's impute the missing values in T H A L A C T H A L column by using M L models, ठीक है। अब यहाँ पे आपका एडवांसमेंट स्टार्ट हो जाएगी कि आपने किस तरीके से एम एल मॉडल को यूज़ करके मिसिंग वैल्यूज़ को इंप्यूट करना है, काउंट यहाँ पे करना है, ठीक है। और उसके लिए सिंपली आपको भी पता है कि यहाँ पे अगर मैं वैल्यू काउंट लिखता हूँ, यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ डी एफ के अंदर टी एच ए एल और dot is null dot sum, और ये हमारे पास इसकी 486 मिसिंग वैल्यूज़ हैं, ठीक है। सो वी हैव 486 मिसिंग वैल्यूज़। अगर मैं इसको कट करूं, प्रिंट एफ के अंदर the missing values in T H A L column are, इसको हम लिख देते हैं करली ब्रेसेस के अंदर। मैं इसको एंटर करता हूं and there is something wrong, कोई अनमैच्ड हमारे पास एफ स्ट्रिंग रह गई है। We have to find that F string unmatched, T H A L dot is null dot sum. तो ये जो एक बटन आया ये बेसिकली गिटहब कोपायलट का बटन है, and we will just accept this and hopefully it will work, and this is working fine. So something was wrong, और वो था जनाब आपकी ब्रेसेस जो ये वाली ब्रैकेट्स हैं। खैर 486 आपके पास मिसिंग वैल्यूज़ हैं और वैल्यू काउंट्स आपका ये है। इसका मतलब ये है कि अगर आप मॉड के साथ रिप्लेस करते हैं तो आपके पास एक सौ छियानवे जो है नॉर्मल है, तो सारे के सारे नॉर्मल आ जाएंगे। अगर रिवर्सिबल डिफेक्ट के साथ या एवरेज के साथ आप करते हैं या आप किसी एक ऐसी चीज़ के साथ करते हैं जो सेकंड आपकी कांस्टेंट वैल्यू तो ये है, तो मैं मॉड के साथ नहीं करूंगा वरना सारे के सारे नॉर्मल हो जाएंगे, तो मुझे क्या फ़ायदा हुआ उस चीज़ का। सो हम इस चीज़ में चेंज देखेंगे आफ्टरवर्ड्स, और इससे हम क्या करने वाले हैं, अब हमने यूज़ करना है कोई एक मॉडल जिसके थ्रू हम मिसिंग वैल्यूज़ को इम्प्यूट कर सकें। And believe me this is not easy task, और इसके लिए आपको अच्छी खासी मेहनत करनी पड़ेगी और उस मेहनत के नतीजे में आपको पता चलेगा कि आपका डेटा किस तरीके से काम कर रहा है। यहाँ पे आपके सामने स्क्रीन शेयर करता हूँ, हमारे स्टूडेंट्स हैं ये उनकी नोटबुक है, awesome techniques to impute high missing values. अगर आप कोड में जाएं तो आप यहाँ से इसको देख सकते हैं हाई मिसिंग वैल्यूज़ की ऑसम टेक्निक्स को। और एक ये भी है हमारे पास, इन्होंने भी इम्प्यूट किए हैं मिसिंग वैल्यूज़ को, आप इनको भी देख सकते हैं। और देयर आर मैनी स्टूडेंट्स जिन्होंने ये काम किया है। यहाँ पे train three models on heart disease data, इनका भी है काम। और आप जहाँ पे मेरी तस्वीर देखेंगे या मेरा कोलैबोरेशन देखेंगे तो students have worked on different things. तो आप यहाँ से डिफरेंट मॉडल्स और डिफरेंट किस्म की टेक्निक्स को यूज़ कर सकते हैं। से फॉर एग्जांपल मैं ऑसम टेक्निक्स वाली नोटबुक को ओपन करता हूँ और इस नोटबुक के अंदर आपको बताया गया है कि किस तरीके से आप मिसिंग वैल्यूज़ को इम्प्यूट कर सकते हैं। ठीक है, I know कि देर आर मैनी थिंग्स जिसके तरीके से आप इसको इम्प्यूट कर सकते हैं, लेकिन आपको जो यूज़ करना है तरीकाकार दैट शुड बी यूनिक। तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा तरीक़ेकार बताए हुए हैं, but maybe some methods are not mentioned here, then you have to use कि किस तरीके से आप किसी भी एक क्लासीफायर को यूज़ करेंगे। जैसे यहाँ पे आपके पास जो इम्प्यूट हाई मिसिंग डेटा, यहाँ पे इन्होंने एक कॉलम को पास करें और इन्होंने एक फंक्शन बनाया जिसके अंदर बाकायदा उन्होंने बताया कि किस तरीके से आपका इटरेटिव इम्प्यूटर काम करेगा, what ever they are using, आप किस बेस पे एक पूरे के पूरे कॉलम को मिसिंग वैल्यूज़ को इम्प्यूट कर सकते हैं। So you can copy this thing और आप एट द एंड एक कॉलम को यहाँ से गुजारेंगे इस फंक्शन से, and then you can have a data actually imputed inside your data set. अब ये है एक फंक्शन, आप एक फंक्शन भी बना सकते हैं और आप कुछ और भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो मैं काम आपको दिखाने वाला हूँ that would be totally unique, और वो यूनिक क्यों है उसकी रीज़न ये है कि हम जो काम यहाँ पे करेंगे वो काम होगा, जस्ट अ मिनट मैं अभी आपको दिखाता हूँ, और ये काम थोड़ा सा यूनिक होगा, राइट। हम प्रॉम्प्टिंग को यूज़ करने वाले हैं इस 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 फंक्शन के लिए, और ये तरीकाकार आपको समझाने के लिए कि how you can actually develop something. मैं यहाँ पे लिखता हूँ, मैं यहाँ पे लिखता हूँ, चैट जीपीटी फोर का वर्जन मैं यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं लिखता हूँ आई नीड टू इम्प्यूट, बल्कि इसको मैं बोलता हूँ जनाब सबसे पहले act as a data scientist and master of data pre processing, impute miss, uh, okay, show me the code to define a function which can impute the missing values from my data set having from my data set uh, Define which can impute missing values of an object or categorical column, ठीक है, from my data set using a random forest classifier, ठीक है। Add all the steps in that function so that I only provide the input of my data set and the name of my column, and it imputes the missing values using the RF classifier from sklearn library. ठीक है, सो ये हम काम करेंगे और बिल्कुल ये 50% से ज़्यादा है, इसी वजह से हम Machine Learning के टास्क को यूज़ कर रहे हैं, मल्टीवेरिएट स्टैटिस्टिक्स एनालिसिस जो होता है उसको यूज़ कर रहे हैं। मैं इसको रन करता हूँ and it will help me to create a function, और साइकिट लर्न को यूज़ करते हुए ये मुझे फंक्शन बताएगा and hopefully that function will help and, uh, uh, we can impute the missing values. I know this task is really important और, uh, मैं आपको इस वजह से ये चीज़ें सिखा रहा हूँ यहाँ पे ताकि आपको पता चल सके कि आप किस तरीके से मिसिंग वैल्यूज़ को इम्प्यूट कर सकते हैं। अब यहाँ पे चेक करें, उसने मुझे बताना स्टार्ट कर दिया कि जनाब पांडाज और ये रैंडम फॉरेस्ट क्लासीफायर चलेगा, लेबल इनकोडर चलेगा, impute categorical, uh, variable with random forest classifier, ये आपके डेफिनेशन है, ये फंक्शन है। डेटा आपने यहाँ पे बताना है, कॉलम नेम आपने यहाँ पे दे देना है। Check if the column is categorical, if data column dot data type is object, fill missing values with a place holder, data column is equal to data column dot fill N A missing values. ठीक है, फिर आपको वो इनकोड कैटेगोरिकल वेरिएबल है, डेटा कॉलम नेम, और उसका फिर आपको क्या करेगा, कॉलम नेम का बता देगा और उसको इनकोड कर देगा। मिसिंग डेटा फाइंड आउट करेगा एंड एट द एंड वो उसको प्रिडिक्ट करेगा and at the end else ये मतलब काफ़ी चीज़ें इसमें ले आएगा और एग्जाम्पल यूजेज भी उन्होंने बताई है, your data frame and your column name. ये हमने प्रॉपर इस चीज़ को देखते हुए रखना है अपने पास। Remember to replace your data frame and your column name with your actual data. तो मैं इसको कॉपी करता हूँ यहाँ से और मैं सिर्फ एक गो में चेक करता हूँ। I know कि इसको इम-, हमें चेंज करना पड़ेगा। मैं यहाँ पे फंक्शन डिफाइन करता हूँ और एग्जाम्पल यूजेज वगैरह को हटा देता हूँ सिंपली, और मुझे पता है कि मैंने यहाँ पे डेटा और कॉलम का नेम चेंज करना है, क्योंकि मैंने लेबल एनकोडर और ये दोनों चीज़ें पहले से बुलाई हुई हैं। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ define the function ठीक है, to impute missing values in T H A L column. हम टी एच ए एल कॉलम को देख रहे हैं, ठीक है। मैं इसको रन करता हूँ, ये फंक्शन हमारा बन गया। जैसे फंक्शन बना है, मैं यहाँ पे लिखता हूँ use the function to impute missing values in T H L column. तो हमारा डी एफ है, कैटेगोरिकल कॉलम जो है हमारे पास डी एफ का थाल का हमने डेटा जो है वो हमने इम्प्यूट करना है। और इसके बाद हम करेंगे print check if there are some missing values, print missing values, और थाल के अंदर हम देखते हैं। मैं इसको रन करता हूँ एंड I knew कि यहाँ पे एरर आएगी और आप देख सकते हैं could not convert the string to float, ठीक है। अब आप देख सकते हैं कि ये जो हमारे पास अदर कैटेगोरिकल कॉलम है उनको पहले आपने इनकोड करना है। तो हमें पता चल गया कि मसला क्या है। Uh, it gave an error to encode other variables in the data frame. Please add the section to encode those variables. ठीक है, पहली चीज तो ये आपने बाकी डेटा सेट के जो हैं उसकी एरर बता देनी है, ठीक है, and then you have to provide the information. आपको पता है कि यहाँ पे could not convert string to float mail आया, we know that कि we have to use that thing. और फिर बाद में at the end of this function please inverse transform each encoded column to its original values, ठीक है। तो हमने ये काम भी करना है। मैं इसको कॉपी करता हूँ और बल्कि यहीं पे पेस्ट कर दिया। अब आप देखेंगे, अब आप देखेंगे कि यहाँ पे मैजिक होने वाला है और मैजिक ख़राब भी हो जाता है अक्सर औक़ात, पैड़ी भी लग जाती है। So don't need to worry about anything. Prompting आप देख रहे हैं, आपको समझ होनी चाहिए कि करना क्या है। मैंने इसी वजह से स्टार्ट में प्रॉम्प्टिंग नहीं आपको पढ़ाई, अब आहिस्ता आहिस्ता उस तरफ मैं मूव करूंगा and you can totally understand कि मैं यहाँ पे जो काम कर रहा हूँ this is going to change the future of coding, ठीक है। और आप देख सकते हैं कि हमारे पास जो चीज़ें चल रही हैं वो किस तरीके से चलेंगी। कोई मसला नहीं है, अगर कोई प्रॉम्प्ट के अंदर गलती भी हो जाती है तो ये इतना अच्छा है कि खुद ब खुद उसको रिमूव करेगा। तो प्रॉम्प्ट के अंदर छोटी मोटी गलती जो है वो परेशान नहीं करती आपको। Let's see, तो मैं यहाँ से कॉलम दोबारा उठाता हूँ, यहाँ पे इसको प्रिंट करते हैं, पेस्ट करते हैं। मैं यहाँ पे अपना जो नया फंक्शन है उसको पेस्ट करता हूँ। नया फंक्शन मैंने पेस्ट किया, column name, data frame name, इसको मैं रन करता हूँ। ये हमने रन किया। अब आप देख सकते हैं कि हमारे पास जो ये तीन चीज़ें हैं लेबल इनकोडर को यूज़ करके आएगा बेसिकली। तो मैं यहाँ पे डिफाइन कर दिया जनाब अपना फंक्शन, मैं इसको एंटर करता हूँ।
डिफाइन करने के बाद अब दोबारा से देखते हैं, still it's giving an error, the column thal is not categorical. ठीक है, क्यों नहीं कैटेगोरिकल है? अब हम देखते हैं कि थाल का जो डेटा टाइप है वो क्या है, टी एच एल, ये थैलेसीमिया है बेसिकली। थाल हमारे पास है ऑब्जेक्ट, ठीक है, और अगर आपके पास कोई चीज़ ऑब्जेक्ट आ रही है सो यू हैव टू से कि ये ऑब्जेक्ट कैसे है। पहले हम फंक्शन देखते हैं। यहाँ पे हमारे पास है define impute categorical, uh, with R F, data और कॉलम नेम दे दिया। Check if the column is categorical, if data column name dot data type is not object raise error, ठीक है, इज नॉट कैटेगोरिकल, अदरवाइज आप इसको इस तरीके से लिखते जाएं। बिल्कुल ये ऑब्जेक्ट ही है, टी एच एल हमारे पास कॉलम है, तो हमारे पास इशू फिर क्या आ रहा है, we have to see that. Let's see, ये इसका नाम है import categorical with R F, with R F, and इसको मैं रन करता हूँ, इसको पहले रन करते हैं, इसको फिर रन करते हैं, और मैं यहाँ पे इसी एरर को ऐसे उठाता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। लेट्स सी ये क्या कहता है। लेट्स सी, अब हम इसको दोबारा से चेक करेंगे। We need to be, uh, very precise. I know कि यहाँ पे मसले आएंगे और ये तो बिल्कुल शुरुआत है भाई, आगे आगे देखिए होता है क्या। वो कहते हैं ना, अभी तो आगाज़ मोहब्बत है, रोता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या, अभी तो शुरुआत है। सो प्रॉम्प्टिंग के अंदर आपको बार बार चीज़ें लिखनी पड़ती हैं, इसी वजह से कहते हैं कि अगर थोड़ी बहुत भी आपको कोडिंग आती है that will help you a lot. ये मैंने यहाँ पे लिखा, मैं इस फंक्शन को दोबारा से बनाता हूँ एंड ये फंक्शन हमारे पास बन गया। And now we will see कि क्या मसला है। Import categorical with R F, again error आ रही है हमारे पास। Encoder require their input to be uniformly strings और नंबर्स, कोड बूलियन और स्ट्रिंग्स। यहाँ पे इसको मैं दोबारा से उठाता हूँ, मैं इसको पेस्ट करता हूँ, लेट्स सी, क्योंकि अभी मुझे पता है कि मैं सिर्फ और सिर्फ चेक करके बता रहा हूँ कि ये एरर्स आ रही हैं, नथिंग मोर देन दैट। ठीक है, अब इसका एक और तरीका कार है, मैं यहीं पे इसको उठाता हूँ, कट करता हूँ और यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ, इसे रन करता हूँ। अगर मेरे पास एरर कोई नहीं है, मैं इस पर क्लिक, अगर एरर आती है तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ, it will automatically fix this thing, क्योंकि ये गिटहब कोपायलट का फंक्शन है और इसने मुझे बता दिया convert boolean to string values, तो ये हम इस तरीके से कर देंगे, डी एफ इम्प्यूट कैटेगोरिकल, और फिर एट द एंड आपके पास डेटा आ गया। तो मैंने उसकी मान के सारे के सारा डेटा जो है वो बता दिया। Convert boolean, boolean to string values, use the function to impute, जो मुझे सही वैल्यूज नहीं दे रहा। So I am not going to actually Listen to this thing. मेरे लिए चैट जीपीटी ये वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा होपफुली। ओके लेट्स सी ये क्या कहता है। अब मैं इसको दोबारा से ऐसे उठा के यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, यहाँ पे इसे पेस्ट करते हैं। एग्जाम्पल यूजेज को यहाँ से हटा देते हैं, ये एग्जाम्पल यूजेज को हमने हटा दिया। मैं इसको एंटर करता हूँ, अभी भी एरर आ रही है, Y contains previously unseen label missing. अब जो इन्वर्स ट्रांसफॉर्म में मक-, मसला आ रहा है, जो मैंने आपको उस दिन भी बताया था, तो मैं यहाँ पे कहता हूँ कि जनाब ये वाली एरर है क्योंकि y contains something which has never seen, ठीक है। Please use, uh, separate label encoders for each categorical column while encoding and inverse transforming the data, ठीक है। सो हम ये देखते हैं, क्योंकि चीज़ ये है कि, अ, अक्सर औकात ना आपको थोड़ा सा पेशेंट होना पड़ता है, मतलब पेशेंट से मुराद बीमारी वाला पेशेंट, अल्लाह माफ़ करे, मतलब सब्र वाला, साबिर होना पड़ता है। साबिर होंगे तो चीज़ें जो हैं आपकी सही तरीके से चलेंगी। मैंने आपको बेसिकली ये सारे का सारा काम पहले भी करके दिखाया कि आप मिसिंग वैल्यूज़ वाले को सेपरेट कर लें, फिर कंकैटिनेट करें, लेकिन that takes a lot of time. अगर आपका फंक्शन एक दफ़ा डिफाइन हो गया ना, then you can use the same function every time whenever you are doing something, ठीक है। सो इस वजह से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ। लेट्स सी, मैं इसको कॉपी करता हूँ और ये है जी power of chat GPT. Hopefully it will work. अगर नहीं भी काम करता then we will find out another way and we will do this thing. तो यहाँ से मैं अब इसको कंट्रोल एंटर करता हूँ और फिर से मेरे पास एरर आ रही है, बट आई विल सी कि एरर क्या आ रही है। Found array with zero sample shape zero fifteen while minimum of one is required random forest classifier. अभी भी इसमें मसला आ रहा है। So we have to find out a way, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास अभी तक जो है हम तकरीबन पिछले दो घंटे से इस लेक्चर के ऊपर लगे हुए हैं और मैं यहीं पे नोटबुक को अपडेट, अपडेट करता हूँ एंड यहाँ पे आपको एक असाइनमेंट छोड़ता हूँ। Assignment alert, write down the function to impute the missing values of thal column by using ML models and reuse that function on other columns as well.
ठीक है। आपने ये फंक्शन बनाना है, इसको यूज़ करना है and then you have to show that कि आप सेम फंक्शन को दूसरी जगहों पे भी यूज़ कर सकते हैं। ये आपकी असाइनमेंट है, मैंने मोटे मोटी करके यहाँ पे लिख दी है। अभी हमारा जो नेक्स्ट लेक्चर होगा वो कल को होगा, क्योंकि अभी के लिए मेरे ख्याल से इतना काफ़ी है आपको, अ, अपने, अ, जो चीज़ें हैं उसको एब्जॉर्ब करने के लिए। I know कि एरर्स आती हैं और ये आती रहनी है and you have to write it down. और जो मैंने यहाँ पे दो असाइनमेंट आपको दिए हैं, आपने ये भी आउटपुट्स लिखनी है और आपने मिसिंग वैल्यूज़ को इम्प्यूट भी करना है, ठीक है। और मैं यहीं पे इनको फेच कर रहा हूँ, ठीक है। असाइनमेंट के नाम से मैंने अभी एक आखिरी कमिट यहाँ पे किया है जो आपको गिटहब की रेपोजिटरी के अंदर आ जाएगा नज़र। और अभी आप नोटबुक को डाउनलोड करके आज की रात भी इस पर लगाएं तो that would be nice. जिसके पास भी फाइनल फंक्शन बन जाए वो उसका कोड जो है वो डिस्कॉर्ड के चैनल के अंदर प्लीज़ सेंड करें and then we will use that function. और उस बंदे का नाम भी मैं ऑब्वियसली यहाँ पे अनाउंस करूँगा जिसमें भी ये बनाया एंड इंशाल्लाह इससे आपकी कोडिंग जो है और, और भी आगे मजबूत होगी। इसी के साथ ही आज का लेक्चर जो है उसे रोकते हैं और इंशाल्लाह कल को दोबारा से आएंगे और अगले लेक्चर में आपसे मुलाकात होगी। और इस प्रोजेक्ट को हम इंशाल्लाह कल के दिन फिनिश करने वाले हैं, जो मेरा आइडिया है। प्लान आज का था लेकिन दो घंटे ऑलरेडी हो चुके हैं, so we will continue this lecture tomorrow. अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। टेक केयर एंड अल्लाह निगहबान। अस्सलाम वालेकुम।